तो welcome back to the channel guys. आज हमारे सामने खड़ी है Swift का 2024 का लेटेस्ट मॉडल। ये आ, हाल फिलहाल में लॉन्च हुई थी कंपनी की तरफ से कार, और लॉन्च होने के बाद मार्केट के अंदर इसने एक अलग जगह बनाई, क्योंकि इसके अंदर आज के टाइम पे आपको नया डिज़ाइन मिलता है, नए लुक्स मिलते हैं, एक काफ़ी फ्यूचरिस्टिक मैं कहूँ, और कहीं ना कहीं जो जापान में जो Swift बिकती है उससे ये इंस्पायर्ड है इन टर्म्स ऑफ मैं बात करूँ लुक्स के, डायनामिक्स के, और कहीं ना कहीं ये ज़्यादा प्रीमियम लगती है। अगर मैं बात करूं, जब आप इस गाड़ी को लेते हैं, सड़क पर चलते हैं इसको लेके, तो ये आई कैची वाली जो स्टांस है इसका वो यहाँ पे क्रिएट करती है। यहाँ पे आज मैं बात करने वाला हूँ, टाइटल थंबनेल पढ़ के आप बिल्कुल ठीक आए होंगे कि इसके अंदर सीएनजी आने वाली है। ये फॉर एंड श्योर कंप्लीट जो है ये न्यूज़ ट्रू है। और 12 सितंबर 2024, अभी कुछ ही दिन बचे हैं, आज अराउंड 9 सितंबर तो हो ही गई है, और थोड़े दिन में ही इसके अंदर जो है आपको सीएनजी देखने को मिल जाएगी। और रियलिटी में अगर मैं बात करूं तो ये मूव बहुत टाइम से लोग वेट कर रहे थे, क्योंकि जो लोगों ने Swift 2023 खरीद ली थी पिछले साल, जिनकी नीड थी गाड़ी खरीदने की हैचबैक, और उनको Swift ही लेनी थी, तो उन्होंने जो सीएनजी मॉडल्स में गाड़ी खरीदी। और जब नई Swift आई तो लोगों ने कहा कि हम नई वाली Swift CNG में लेंगे यार, और वो वेट कर रहे हैं अभी तक कि भाई लेंगे तो Swift लेंगे और सीएनजी में लेंगे। तो उनके लिए ये न्यूज़ बहुत अच्छी है। ऑफिशियल जो शोरूम्स हैं उन पे अगर आप बुकिंग करना चाहते हैं तो बुकिंग भी स्टार्ट हो चुकी है अनऑफिशियल तरीके से, मतलब अंदर ही अंदर आपकी जो बुकिंग है वो आपको आ, मिल जाएगी। जो आपकी कार है उसको भी जल्दी से जल्दी आपको ये दे देंगे। बाकी अगर यहाँ पे मैं बात करूँ ऑल अराउंड तो गाड़ी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लुकिंग डायनामिक्स के साथ आती है। ये इसका बेस से एक ऊपर वाला मॉडल है, basically L X I, V X I, Z X I, Z X I plus ऐसे करके इसके अंदर वेरिएंट्स आते हैं। तो ये वी एक्स आई मॉडल है इसका, जिसके अंदर आपको काफ़ी अच्छे फ्रंट डायनामिक्स देखने को मिलते हैं, फॉग लैम्प्स नहीं देखने को मिलते हैं, यहाँ पे आपको हेडलैम्प देखने को मिल जाता है। और सबसे मेजर बात करूँ इसके इंजन की, तो अंडर द हुड में आपको यहाँ पे इंजन जो मिलता है इसके अंदर, सॉरी एक तो कभी कभी ये खुलता नहीं है, तो यहाँ पे बात करूँ तो ये नया इंजन है जेड सीरीज़ का, जेड सीरीज़ का ये नया इंजन इसके अंदर दिया गया है। तो ये जो इंजन है ये नया इंजन इसके अंदर डाला गया है, थ्री सिलेंडर इंजन है, कहते हैं बहुत रिफाइंड है। और मैं बात करूँ इन टर्म्स ऑफ माइलेज के अंदर, तो माइलेज भी काफ़ी अच्छी है, निकाल के दे रहा है कस्टमर्स को। तो अगर आप पेट्रोल में भी इस गाड़ी को लेना चाहते हैं तो आपको ये 25 की अबव माइलेज प्रोवाइड करती है। और सिटी सिटी में भी अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो आपको 20 के अराउंड की माइलेज ये दे देगी, क्योंकि इंजन काफ़ी ज़्यादा रिफाइंड रखा गया है। 81 बी एच पी और 117 एन एम का इसके अंदर आपको टॉर्क देखने को मिलता है। तीन सिलेंडर इंजन है। बहुत से लोग कहेंगे यार तीन सिलेंडर कर दिया रिफाइनमेंट कम हो जाएगी। देखो थोड़ा बहुत फ़र्क तो दिखता है थ्री सिलेंडर और फोर सिलेंडर में, बट यहाँ पे काफ़ी अच्छी ट्यूनिंग करी गई है, जिसके बाद अगर मैं बात करूं तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपको जो माइलेज इश्यूज़ हैं वो आपके रिजॉल्व होंगे, जो आपके रिफाइनमेंट इश्यूज़ हैं वो रिजॉल्व हो जाएंगे। ऊपर इंसुलेशन आपको प्रॉपर देखने को मिलती है कंपनी की तरफ से, और काफ़ी अच्छा इसका जो है डायनेमिक्स देखने को आपको मिल जाते हैं। ऑल अराउंड मैं बात करूं यहाँ पे साइड प्रोफाइल से भी, तो साइड प्रोफाइल अगर आप यहाँ पे नोट डाउन करें तो कितनी ही ज़्यादा स्पोर्टी टेक्सचर में साइड प्रोफाइल यहाँ पे ऑफर कर रखी है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ टायर साइज़ का भी, तो टॉप मॉडल में तो यार 16 इंच के टायर आपको मिलते हैं, बट अगर आप इस वाले मॉडल में बात करें तो one sixty five eighty R fourteen के टायर साइज़ आपको इस मॉडल में देखने को मिलते हैं। टायर साइज़ वेरी करता है मॉडल टू मॉडल, तो वो चीज़ें हैं। बाकी फ्रंट में डिस्क ब्रेक, इस वाले मॉडल में आपको अलॉय व्हील देखने को तो नहीं मिलते हैं, बट स्टील व्हील ब्लैक में मिलते हैं। ऊपर आपको व्हील कैप देखने को मिल जाता है कंपनी की तरफ से। और प्रॉपर अगर मैं बात करूं तो क्रीज लाइंस आपको देखने को मिलेंगी। ओ आर बी एम वही रखा गया है पिछली जनरेशन वाला, बट यहाँ पे डोर हैंडल्स का जो डिज़ाइन है वो यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। जो ऊपर की साइड डोर हैंडल आता था, यहाँ पे आपको प्रॉपर एक नॉर्मल कार की तरह डोर हैंडल दे दिया गया है। और पर्सनली मैं बात करूँ तो ये डिज़ाइन मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया बैक प्रोफाइल से भी। अगर आप यहाँ देखें एक बार तो कितनी ही ज़्यादा सुंदर इसके अंदर बैक प्रोफाइल आपको देखने को मिलती है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको Swift की बैजिंग मिलती है, मारुति सुजुकी का लोगो मिलता है, टेल लाइट सेटअप बहुत अच्छा है, चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं। फीचर्स के मामले में अगर मैं बात करूँ तो गाड़ी के अंदर कोई मेजर चेंज नहीं आएगा, सिर्फ नाइन्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ जो है इसकी कॉस्टिंग वो बढ़ जाएगी। हेलोजन लैम्प इसके अंदर देखने को मिलते हैं। मेजरली अगर मैं बात करूँ तो भाई बैक प्रोफाइल आपको कुछ ऐसी देखने को मिल जाती है। और दूर से दिखाऊं तो कुछ सड़क पे चलती हुई रात को गाड़ी ऐसी लगेगी। बहुत पर्सनली अट्रैक्टिव है यार, मज़ा आ जाता है। मतलब इन टेल लाइट में जान है इस गाड़ी की, आ, क्योंकि ये बहुत ही एक अच्छा अट्रैक्टिव लुक देती है गाड़ी को। और पर्सनली बैक प्रोफाइल से मुझे ये गाड़ी बहुत अट्रैक्टिव लगी है। इंटीरियर से अगर मैं बात करूं तो आउटलुक आपको कुछ ऐसा देखने को मिलता है, स्क्रीन देखने को मिल जाती है, बहुत अच्छे अच्छे फीचर्स देखने को मिलते हैं। ये इसका ऑटोमेटिक वेरिएंट है, ऑटोमेटिक वेरिएंट भी इसके अंदर आपको पच्चीस की माइलेज ऑफर करता है। बूट स्पेस की अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो भाई बूट स्पेस भी इसके अंदर बहुत अच्छा दे रखा है। सुनने में ये आ रहा है कि इसके अंदर आपको डुअल सिलेंडर टेक्नोलॉजी देखने को मिल सकती है। अब देखते हैं कि यही पहली गाड़ी बनती है क्या मारुति की जिसके अंदर आपको डुअल सिलेंडर टेक्नोलॉजी मिलेगी, क्योंकि अब Hyundai company ने भी अपनी गाड़ियों के अंदर डुअल सिलेंडर टेक्नोलॉजी निकालना स्टार्ट कर दिया है। तो क्या मारुति इस मूव में शामिल होती है या नहीं, वो चीज़ अब देखने वाली बात बन जाती है। बाकी अगर यहाँ पे मैं बात करूँ ऑल अराउंड इसकी गाड़ी की, तो काफ़ी ही अट्रैक्टिव प्राइस पॉइंट पे ये कार रखी जाएगी। जो इसका यूजुअल प्राइस है उसी से नाइन्टी फाइव थाउजेंड अगर मैं बात करूं, अराउंड एक लाख रुपए का फ़र्क आता ही आता है जब आप सीएनजी गाड़ी लेते हैं कंपनी से, तो वो चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। और इस बार ही देखने वाली ये भी बात है कि भाई फ्यूल कैप के अंदर सीएनजी आएगी या फिर कोई एक एक्सटर्नल ये जो हैं ये यूनिट लगा के इसको भेजेंगे। तो वो चीज़ें 12 सितंबर को ही क्लियर होंगी। और फर्दर डिटेल्स के लिए मैं एक और वीडियो आपके लिए लाऊंगा। कोशिश करूंगा कि डायरेक्ट आपको मैं अब गाड़ी ही दिखाऊं 12 तारीख को, बट अगर गाड़ी शोरूम में डिस्प्ले में नहीं आती है अभी तक तो फिर मैं आपको एक ऑल ओवर व्यू दे दूंगा अपना कि आपको क्या चीज़ें मिल रही हैं गाड़ी के अंदर, जिससे गाड़ी के अंदर जो मैं बात करूं पॉइंट्स बनते हैं इसको बाय करने के। सिटी यूज़ के लिए अगर Swift लेना चाहते हो तो भाई बहुत अच्छी गाड़ी है, आपको साइज़ अच्छा मिल रहा है, आपको फीचर्स मिल रहे हैं, एक न्यू डिज़ाइन मिल रहा है गाड़ी के अंदर। और साथ ही साथ मैं बात करूं बिल्ड क्वालिटी जो स्ट्रक्चर है इसका, उसमें भी मारुति की तरफ से इम्प्रूवमेंट है कि उन्होंने क्लियर ये स्टेटमेंट दी है कि भाई हमने जो इस बार इसकी चादर बनाई है बेसिकली वो हाई स्ट्रेंथ स्टील से बनाई है, जिससे जो है यहाँ पे अगर मैं बात करूँ वो है आपको इम्प्रूवमेंट मिलेगी इसके बिल्ड क्वालिटी के अंदर। तो बाकी इस वीडियो को इस नोट पे यहीं ख़त्म करते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो भाई वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ मिलता रहूँगा। टिल then इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच.